जोहार नमस्कार आप सुन रहे हैं रडियो खाची 90.4 FM हम सब का रडियो मैं डॉक्टर कमल बोस रडियो खाची के सभी शुताओं का हार्दिक स्वागत और अभिनन्दन करता हूँ आज एकविशिस दिन हम याद कर रहे हैं एक महान आत्मा को उस महाव्यक्तित्त को जिन्होंने उखार फेका हर दुश्मन को उखार फेका हर दुश्मन को जिसने जहांसी का अपमान किया मरदाने की परिभाशा बनकर आजादी का पैगाम दिया आजादी का पैगाम देने वाली आजादी के संगराम में महत्वपुन योगदान करने वाली साहस की प्रतिमूर्ति अप्रतिम वीरता और शौर्जी की वेविशाल गाथा भारतियों के मन प्राण में च्छाई जिन्होंने भारत की धरा को गौर्मान दित किया एक ऐसी महान आत्मा महान हस्ती को हम नमन करते हैं और उन्हें हार्दी शद्धान जली अर्पित करते हैं सिंहासन हेल उठे राजवंग्षों ने घ्रकूटी तानी थी बुड़े भारत में फिर आई नई जवानी थी गुमी हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी चमक उठी संसंतावन में वो तलवार पुरानी थी बुंदेले हर बोलो के मुँ हमने सुनी कहानी थी कि खूब लड़ी मर्दानी वो तो जासी वाली रानी थी सुतंत्र चेतना की अमर जियोती जासी की रानी लश्य बाई के उजवल स्वहिमानी और तेजो दिप्त व्यक्तित्य के प्रती अर्पित शद्धान जली है ये पंक्तियां आज उनकी पुर्णिति थी सच ही कहा गया है कि जिस समाज में संगर्ष नहीं होता वहां उम्मीदों और सपनों की जगह भी सिमट जाती है सच मुझ जीना केवल सांस लेना नहीं है बलकि आजादी के उन मुक्त गगंतले सुहिमान की जमीन पर अपने जड़ों और भूम्मी को याद करना भी जरूरी है भारतियों में चेतना और इस फूर्ती का संचार करने में जनजीवन में जागरन का उद्गोश करने में उन विरांगनाओं के शौरिये और अपरतीम साहस का उलिखनिये योगदान रहा है जिन्हों ने अपनी वीरता के उतकर्ष से आजादी का शंखनाद किया अपने शौरिये और बलिदान से आजादी की मसाल जलाई जिनके लिए गुलामे की जिन्दगी से आजादी की मौत बेहतर थी जिनके उस्साह गुल्लास तिशानुराग की उदात भाउना के कारन विजश्या करांताओं के विरुद्ध आत्मसंगटन के भाव देश वासिय में हिलोरे लेने लगे गुलामी के विशाक्त माहौल में मितक प्राय निराश भारतियों में उस्सा कर संचार हुआ उनकी धड़कने तेज होई विजश्यों के खिलाफ एक जूट वे मरने मारने को आमादा भारतियों ने आजाद भारत का सपना देखा सभी आंदोलित वे आजादी के वीर नायक नायकाओं ने आजादी के स्वप्न दरश्टा कवियों ने कायरों को साहस दिया निरवलों को बल दिया वितकों को संजीवनी दी जनसाधरन को जिर्ध संकल्प श्रक्ति का उपहार दिया जांसी के रानी लख्षेवाई ने साहस और बलिदान तथा दिश्वप्रेम का अद्भूत अनुपम उदारन प्रस्तुत किया अजादी के समर में अमर हुए वीर सपूत बाल कृष्ण शर्मा नवीन की या कांग्शा और उतकंठा अविवक्त हुई है इन पंक्तियों में कभी कुछ ऐसी तां सुनाओ इसे उथल उथल मज जाए एक हिलोर उधर से आए एक हिलोर इधर से जाए प्रानों के लाले पड़ जाए त्राही त्राही नब में चाए नियम उपर नियम के ये बंधन टूक टूक हो जाए विश्वभरी की पूशक विरा के सबतार मुक्त ह जाए मुक्ति के लिए था यह संग्राम अजादी के लिए था यह संग्राम जिसका विजारोपन जास्वी किरानी लक्ष्वभाई ने भले ही अंग्रेजों के विरुद्ध सन 1857 इस वी में उनके द्वारा लड़ी गई एक असफल लड़ाई के साथ किया किन्तु सच यह है कि युद्ध भले असफल हुआ पराली लक्ष्वाई के व्यक्तित्यु की चमक न तो कहीं से प्रभावहीन हुई और नहीं प्रभाहीन इतिहास साक्षी है कि 1857 इस वी में देश की सुदंतर्ता के लिए लड़ी गई यव पहली लड़ाई थी इसे हिंदुओं और मुस्लमानों ने मिर कर लड़ी थी अंग्रेजों की कठोर शासन नीती एवंग बढ़ते सत्ता लूप से देश के विभिन भागों में छोटे-छोटे रजवाणों के बीच लंबे समय से विद्रों की आग सुलग रही थी मुगल राजवंग्ष का अंतिम बादशा बादू शाह जफर प्रभावीन हो गया था दरंकुष अंग्रेजी हुकूमत सत्ता लिफसा से चूर छोटे-छोटे राज्यों को अपने अधीन करने को आमादा थे जहांसी नरेश की मिर्तियों के बाद अंग्रेजों ने जहांसी पर कबजा जमाना चाहा जहांसी नरेश की अपनी कोई संतान नहीं थी और गोदली ही संतान को अंग्रेज उत्राधिकारी मानने के पक्ष में नहीं थे पर रानी की देड़ता तो कुछ और ही चाह रही थी उनकी हुंकार से ये स्वर गुझा मैं अपनी जहांसिय नहीं दोंगी रानी लश्यवाई ही नहीं रजवाडे भी असंतुष थे शुब्द थे ऐसे ही शुब्द और आक्रोशित रजवाडों के सम्मूने दिन्दगी है करपनाओ की जंग कुछ तो करो इसके लिए दवंग जीओ शान से भरो उमंग लहराओ सब के दिल में देश के लिए तरंग बुड़े भारत में जवानी का संचार हो गया अंग्रेजी शासन भयाकरान्त हो गया आजादी का अर्थ और इसकी रौनक सब की समझ में आचुकी थी आजाद भारत का संकल्प सब ने लिया था इस युद्ध में जासी के रानी ने जैसा शौरिय और युद्ध कोशल दिखाया उस यश्रोगान से प्रभावित होकर कवित्री सोदरा कुमारी चौवान ने जासी की रानी को मरदानी की संग्या दी पिता की अकेली संतान यश्य भाई कानपुर के नाना की मुवोली बहन थी धाल, क्योपान, बर्ची, कटारी उनके सहलिया थे जिनके साथ वो खेला करती थी गड़कियों के शौक की जगः वीर पुरुषों के गुण और आचरन उनमें बाले काल से ही दिखाई पड़ती थे बच्वन से ही लक्ष्मी बाई नकली वीहु रचने सैनने सजाने, घेरने दुर्ग तोड़ने जैसा खेल खेला करती थी ऐसा लगता था कि वो स्वयम वीरता की अवतार थी अत्वा लक्ष्मी दुर्गा थी लक्ष्मी थी या दुर्गा थी वो स्वयम वीरता की अवतार देख मराठे पुलकित होते उसकी तलवारों के बार नकली युद्धे, वीहु की रचना और खेलना खूब शिकार शायन ने खेरना दुर्ग तोड़ना ये थे उसके प्रिये खिलवार महाराश्र की कुल देवी उनकी आराध्या थी विरांगरा लच्षिवाई का जव जासी के राजा के साथ विवाह संपन हुआ तैसा प्रतीत हुआ मान में वीर्ता और वैवाव एक साथ एक जूट हो गए हूँ पर कुछ समय के बाद नरेश काल कावलित हो गए राणी विदवा हो गई अंग्रेज अधिकारी डलहौजी खुश थे जासी राजी को अपने अधीन करने का बड़ा अच्छा मौका मानों ने मिला था उसने दुर्ग पर फौज भेज़कर बिटिस जंडा फाराया पराणी ने इसका पुर्जोड विरोध किया बुझा दीप जासी का तब डलहौजी मन में हर्शाया राज्जी हडप करने का उसने यच्छा आउसर पाया फौरण फौज भेज दुर्ग पर अपना जंडा फाराया लावारिश का बारिश बनकर विटिस राज्जी जासी आया अंग्रेज शासकों के पैरों की ठोकरें अन्य राजाओं और नवावों को भी खानी पड़ी जासी की राणी ने दासी बनकर रहना मंजूर नहीं किया पुना महरानी की भूमी का निवाती हुई अंग्रेजों के विर्ध जुद की घोशना कर दी सरत्र रजवाणों और नवावों पर भी अंग्रेजों द्वारा दमन किया जा रहा था बंगाल और मद्राज की भी यही विचा कथा रही राणी और बेगवों के कपड़े और ज्यवरात करकत्ता के बाजार में सर्याम निलाम हो रहे थे राणी लक्षिय भाई के रणगोष से तिशाएं प्रकमपित होने लगी नाना धुन्दूपत पिशवा आधी क्रांती का ग्रदूत बनकर इस महायग के लिए बड़ित तैयारी कर रहे थे अब माहौल तेजी से बदल रहा था जोपड़ी और माहल एक साथ वेतना और अपमान जेल रहे थे महलों ने दी आग छोपड़ों ने ज्वाला सुलगाई थी यह सुतंतरता की चिनगारी अंतरतम से आई थी जासी चेती दिल्ली चेती लखनाओ लपेटे चाई थी मेरट कानपूर पटना ने भारी धूम मचाई थी सभी जगह रनवेरी की गूंज सुनाई पढ़ रही थी अजादी के इस महायग में बहुत सारे वीर माकुरे शामिल थे इदर जासी के मैदान में रानी जासी अपने सैनिक टुपडी के साथ मरदानी बनी वीर वेश में सुसजित होकर गश्ट लगा रही थी जब अंग्रेज लेटिनेंट वाकर युद के लिए आगे बढ़े तो रानी ने तलवार खेच कर उस पर गहरा वार किया और वाकर जख्मी होकर भाग खड़ा हुआ रानी आगे बढ़कर कालपी पहुँची सौ मिल की दूरी घोडे पर सवार रानी ने जुद्धरत तै की सुबाव तह घोड़ा और सवार दोनों ठक कर चूड़ थे रानी ने दूसरा घोड़ा लिया और अंग्रेजों पर तूट पड़ी जमना के किनारे रानी ने उन्हें पराजित किया इस विजए अवियान के साथ रानी गौालियार पहुँच गई अंग्रेज बार बार रानी से पराजित होने के बाद भी नई फौज के साथ रानी के सामने होते जुद्ध होता जनरल स्मीथ रानी के सामने था इस बार वह भी पराजित हुआ रानी का साथ दे रही थी उनकी ही विश्वस्त दो सहसी विरांगना दोस्त काना और मंदरा युद करते करते रानी काफी ठक चुकी थी पिछे से ही रोज की फोजी टुकुडी से रानी घिर गई रानी ने हार नहीं मानी मार काट मचा कर घरे को तो तोड़ दिया और आगे भी बढ़ गई परन्तु आज भागय ने उनका साथ नहें दिया मानो सामने दुरभागय ख़ड़ा था सामने एक बड़ा नाला आगया और घोड़ा नया होने के कारण अड़ गया रानी अकेले थी उन पर लगातार वार होने लगे घायल सिंगनी की तरह अंतिम सांस तक रानी लड़ती रही अपना लोहा मनवाती रही और अंत में काल के काल में समा गई इसलिए कहा कवित्र ने कि रानी गई सिधार किता आग उसकी दिव्य सवारी थी रानी गई सिधार चिता आग उसकी दिव्य सवारी थी मिला तेज से तेज तेज की वह सच्ची अधिकारी थी अभी उम्र कूल 23 की थी मनुझ नहीं आउतारी थी हमको जीवित करने आई बन सुरंतता नारी थी दिशा गई पत सिखा गई हमको जो सीख सिखानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो जासी वाली रानी थी सुतनतता की मूर्तिमा नारी बनकर जासी की रानी ने हमें अपने पत और दिशा का ज्यान कराया था सर्व धर्म समनवे की बात उन्होंने हमेशा की थी उनका सबसे बड़ा धर्म माना होता था आत्म विश्वास बढ़ाने की बात उन्होंने हमेशा की दूसरों पर अंद विश्वास ना करने की नसियत दी हमारी दूर दिर्ष्टी और समद्रिष्टी हमें सफल बनाती है अपने लक्ष को पाने के लिए दूसरों को नुक्सान पहुंचाना अनुचित है आत्म बंद्रवरता आत्म सम्मान आत्म स्वाहिमान का पाठ उन्होंने अपने आचरन से हम सब को दिया कवित्री सुजर कुमारी चम्हान के स्वर में प्रत्य किसग्य भारतवासी आज अपना स्वर मिला कर कहता है जाओ रानी याद रखेंगे हम किसग्य भारतवासी ये तेरा बलिदान जगाएगा शुदन तरता अभी नाशी खुए चुप कितिहास लगे सचाई को चाहे फासी हो मतमाती विजय मिटा दे गोलों से चाहे जासी तेरा इस मारक तू ही होगी तो खुद अमिट निशानी थी बुंदेले हर बोलों के मुँ हमने सुनी कहानी थी कि खुब लड़ी मरदानी वह तो जासी वाली रानी थी